ये ऐसी मेरे जैसे आप garden बनाना चाहते हो या शुरुआत करना चाहते हो या कितना खर्चा आता garden बनाने के लिए टेरेस पे मतलब घर के ऊपर बनाना है, हमने ये घर के ऊपर ही बनाया है और इस पूरा जानकारी देंगे। इसमें कुछ भी मतलब स्टार्टिंग करना है तो ज़्यादा खर्चा नहीं आता है। पकड़ लीजिए पाँच सौ छः सौ रुपये से भी शुरुआत कर सकते हो या पकड़ लो सौ दो सौ रुपये में बीज लेके आके शुरुआत कर सकते हो घर से। मतलब घर से पहले थोड़ा थोड़ा लगाइए, आपको जैसी सी इंस्पिरेशन मिलते जाएगा मतलब जैसे जैसे पेड़ बड़ा होता जाता है उसमें आ, मतलब पकड़ लीजिए सब्जियाँ आते रहती है तो तो अच्छा लगता है, बहुत अच्छा लगता है तो, तो और भी मोटिवेशन मिल जाता है। तो आप धीरे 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 ऐसे बढ़ा सकते हैं। ये कबाड़ से बनाया है मैंने, ये दो साल का मेरा नतीजा है। दो साल में मैंने तीसरी बार ऐसे development किया है इसमें, तीसरी बार दो साल में मैंने development किया है। हर साल मतलब हर छः सात महीने में मैं एक development करता हूँ गार्डनिंग में, तो अच्छा development करता हूँ और नई चीज़ें सीखते जाता हूँ, सीखते जाता हूँ। गार्डनिंग में क्या रहता है कि आप सीखिए, वो पेड़ों को समझिए, उसको क्या चाहिए, सॉइल कैसी हो रहा है, अपना खाद कितना ज़्यादा है या उसमें वाटर तो नहीं हो रहा है, मतलब वाटर तो ड्रेनेज नहीं आ, कम हो रहा है। ड्रेनेज भी बहुत जगह क्या रहता है कि वाटर ड्रेनेज नहीं होने के कारण ये प्रॉब्लम क्रिएट होता है। जिसे भी इसमें बारिश का पानी बहुत जमा हुआ था और इसमें नहीं क्या पकड़ लीजिए चिड़िया ने भी पूरा इसमें ये कर दिया था, तो उसके कारण ये जो है ऐसी हाल होता है, ये ज़्यादा वाटर ओवर वाटरिंग के कारण। तो कभी भी ध्यान रखना, इसको छत थे हमने लगाए थे छत, लेकिन छत की वो ड्रेन नहीं हो सका प्रॉपर, तो ड्रेन नहीं हो, होने के कारण ये ऐसी सूख गया। तो देखिए कि कभी भी ओवर वाटरिंग नहीं होना चाहिए, ज़्यादा वाटर से सब्जियां ख़राब होती है और ज़्यादा धूप से भी सब्जियां जलती है। तो मतलब ज़्यादा नहीं होना, एक मीडियम लेवल पे होना। तो आप शुरुआत घर से ही कर सकते हैं, कम वाटर में और अच्छी क्वांटिटी में, मतलब आप सब्जियां घर से ले सकते हो एक छोटे से छत के ऊपर से। पकड़ लीजिए, मैं एक उदाहरण दे सकता हूँ, दस बाय दस की छत पे भी आप अच्छी सब्जियां उगा सकते हैं आज की डेट में, क्योंकि मैं छोटी सी जगह से बहुत अच्छी सब्जियां निकाला हूँ। पहले शुरुआत तो हमने छोटी सी जगह से ही किया था और अब अच्छी खासी सब्जियां निकाले हमने, क्योंकि छोटे छोटे टब हमने स्टार्टिंग में बनाए थे। वह मेरा पहला वीडियो देखेंगे तो ये टब काटते हुए दिख रहा होगा, तो ये टब मैंने, ये सबसे पहली शुरुआत थी, मैंने ये इसको काट के ऐसी पूरा ये किए थे। और कुछ तो हमारे टब तो ख़राब हो गए, मतलब वो तो टूट गए, सड़ गए, क्योंकि वो ख़राब वाले ही टब थे, तो हमने कबाड़ को ही यूज़ करके किया था। तो आज के डेट में हमारे यहाँ हरी हरी सब्जियाँ आती है और हमारा garden भी देखिए हरा भरा है, कितना अच्छा लग रहा है। और मेंटेन करते हैं हम तो सबसे ज़्यादा मेंटेनेंस में ज़्यादा ध्यान देते हैं अपने garden में।
सबसे ज़्यादा अच्छे से मेंटेनेंस में ध्यान देते हैं गार्डनिंग में और अच्छी खासी सब्जियाँ हम ले रहे हैं। ये देखिए हमारे किचन garden से सब्जियाँ क्या ज़बरदस्त हो रही है। मतलब सब्जियाँ बढ़िया से बढ़िया सब्जियाँ आ रही है हमारे किचन garden में। तो हम सब्जियों के ऊपर भी अच्छा फोकस दे रहे हैं क्योंकि मेन सब्जियाँ है, रोग नहीं आना चाहिए, उसको प्रॉपर चेक करते रहना चाहिए। इससे भी ये बैगन कितना अच्छा लग रहा है, ये बैगन, ये बड़े बैगन है मतलब बड़े होते हैं ये। घर में बहुत बड़ा इसका ये होता है, इसको भरता का बैगन बोलते हैं हमारे मराठी लैंग्वेज में। आपकी लैंग्वेज में मुझे बताना ज़रूर आप क्या बोलते हैं उसको। तो ये देखिए क्या ज़बरदस्त है, ऐसी ये पुराने हैं हमारे, ये बैगन के बहुत पुराने पेड़ है, मतलब डेढ़ साल पुराना पेड़ है, अभी भी फल दे रहा है। लेकिन हमने इस साल क्या किया था, इसको कटिंग करके फिर से ग्रो कर दिया। तो अभी देखिए ढेर सारे इस पे फूल आए हैं, देख सकते हैं जहाँ वहाँ फूल दिख रहे होंगे इसमें, और मतलब आ रहे हैं अच्छी खासी वेजिटेबल हमारे किचन garden में उग रहे हैं। तो आप भी ऐसी ले सकते हैं। वेल वाली फसल भी बहुत अच्छी अच्छी होती है किचन garden के लिए। मूली भी अच्छी होती है। मूली ये देखिए मूली क्या ताज़ा है। मतलब ऐसे आप सब्जियां ले सकते हैं घर से। शुरुआत दो सौ रुपये से भी, सौ रुपये से भी शुरुआत कर सकते हैं आप। मतलब जो सब्जी लगी लगाएंगे ना तो उसके पहले थोड़ा ये ध्यान रखना कि वो पेड़ों को जो है मिट्टी अच्छी होना चाहिए और सॉइल सॉइल क्या मतलब अच्छी सॉइल रही तो अच्छा ये फसल होगा। ऐसी कुछ भी नहीं है, उसमें मुरुम भी रहा, मतलब ज़्यादा ये भी नहीं रहा, थोड़ा मुरुम वाली भी मिट्टी रही चलेगा, लाल मिट्टी भी रही चलेगा, कोई भी मिट्टी चलती है। लेकिन खाद और ये फिफ्टी फिफ्टी भी डाल दिया आपने, कुछ नहीं डाला, फिफ्टी फिफ्टी वो डाल दिया, थोड़ी रेत डाल देना। मतलब पकड़ लीजिए एक मान लो मैं आप एक बोरा मिट्टी लेते हो और एक बोरा गोबर का खाद लेते हो साल भर पुराना, और प्लस एक घमीला, ऐसी घमीला आता है ये, ऐसी इसको बोलते हैं ये, ये जो है ये सेंटरिंग वाले यूज़ करते थे पहले, अभी नहीं यूज़ करते। तो ऐसी आप ये कि इसमें रेत ले सकते, बारीक रेत, उससे क्या हो जाता है ड्रेनेज अच्छा बनता है मिट्टी में, तो वो ध्यान रखना कभी भी। और ऐसी हमारे जैसी वेजिटेबल आप, आप भी घर में उगा सकते हैं। ऑल, ऑल वेजिटेबल आप घर पे उगा सकते हैं टोटल। हमने बहुत सारी सब्जियां मतलब हमारे garden से लिया है, और हमने तो पिछले साल तो।